हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप। आज मैं फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल नथिंग Impossible में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग यूजीसी नेट ज्योग्राफी परीक्षा नवंबर 2017 के थर्ड पेपर को सॉल्व करेंगे। इसमें हम लोग 31 से 40 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे विथ एक्सप्लेनेशन के साथ। क्या? विथ एक्सप्लेनेशन के साथ हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने 21 से 30 तक जो प्रश्न थे थर्ड पेपर में आपके यूजीसी नेट ज्योग्राफी के 2017 में, उसको सॉल्व किया। अब हम लोग 31 से 40 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो आपके आने वाले एग्जाम है, जैसे दिसंबर में आपका जो पेपर होने वाला है यूजीसी नेट का, उसमें ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है बहुत ही अच्छे से तैयार करें, उससे आपके 40% जो क्वेश्चन है अच्छे से कवर हो जाएंगे आपके एग्जाम में। आपको विश्वास नहीं होगा, बट आप अगर उसको जो एक्सप्लेनेशन के साथ जो आती है बुक्स, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व रहते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, आप उसको बाय कर लें, परचेज कर लें और उसको सॉल्व करें अच्छे से। निश्चित रूप से 40% तक, जैसा कि मैं बता रहा हूं, क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे जो आने वाले आपके एग्जाम में हैं। तो प्रीवियस ईयर की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है अगर आप इसको तैयार करते हैं। एक बात और, अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन है इस प्रकार का, उसको जरूर प्रेस कर लें। इस चैनल पर जब कभी भी कोई इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होगी तो उसकी नोटिफिकेशन बहुत ही आसानी के साथ आपको प्राप्त हो जाएगी। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन जैसे कि हमारा क्वेश्चन नंबर 31 है, क्योंकि हम लोग 30 तक ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था इससे पिछले वाले वीडियो में। तो क्वेश्चन नंबर 31 हमारा है कि मिट्रियोलॉजिका नामक पुस्तक किसने लिखी है। तो मिट्रियोलॉजिका नामक जो पुस्तक है वो अरस्तु के द्वारा लिखी गई थी। मैं ऑप्शन को रीड नहीं करूंगा चारों, मैं डायरेक्ट आंसर बताऊंगा और इनसे जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको भी बताता चलूंगा। तो मिट्रियोलॉजिका नामक पुस्तक जो है उसको अरस्तु के द्वारा लिखा गया था और इनसे जुड़े और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसको मैं आपको बता रहा हूँ। तो अरस्तु जो है आपके वो प्लेटो के शिष्य थे और अरस्तु जो है आगमनात्मक पद्धति का प्रयोग किया था अपने अध्ययन में। और एक बात और इसमें है कि अरस्तु ने भी प्लेटो की तरह पृथ्वी का आकार गोला अथवा अंडाकार माना है। जिस प्रकार से प्लेटो ने पृथ्वी का जो आकार है या शेप गोला और अंडाकार माना था, उसी प्रकार से अरस्तु महोदय ने भी, अ, पृथ्वी को गोला और अंडाकार माना है। तो अरस्तु आगे बताते हैं कि इन्होंने पृथ्वी की परिधि की गणना की थी तथा उसे 4 लाख स्टेडिया के बराबर बताया था। और इन्होंने एक चीज और बताई कि, अ, विषुवत रेखा के आसपास के क्षेत्रों को इन्होंने तप्त कहा, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है आपका टोराइड जोन कहा। तो विषुवत रेखा के आसपास जो क्षेत्र मिलते थे उसको अरस्तु महोदय ने टोराइड जोन बताया था। क्या बताया था, मैं इसकी मीनिंग लिख देता हूं जिससे आपको समझ में आ जाए। टो राइट जोन, ठीक है, क्या बताया था? टोराइड जोन, आप इसको याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता हो सके आपसे एग्जाम में। तो इनसे जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था जो बन सकते हैं आपके एग्जाम में, मैंने उसको बताया। इसी प्रकार से अभी जो आगे क्वेश्चन आएंगे उसमें भी मैं बताता चलूंगा, जो भी इंपॉर्टेंट, अ, पॉइंट्स उसमें अगर होंगे उस क्वेश्चन में तो मैं बताऊंगा, जिसमें नहीं होंगे उसकी बात ही अलग है, लेकिन जिसमें हो सकते हैं मैं उसको बताता चलूंगा। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें हमारा अगला प्रश्न है उसको भी देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्वेश्चन नंबर 32 है। इसमें दिया गया है कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड 2015 यानी 2015 के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में जनसंख्या का अधिक घनत्व दर्ज किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी, एशिया में जो है कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड 2015 के आंकड़ों के अनुसार जो है एशिया महाद्वीप में जनसंख्या का अधिकतम घनत्व जो है दर्ज किया गया है। तो इस क्वेश्चन से जुड़े जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं उसको बताता चल रहा हूं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड 2015 के आंकड़ों के अनुसार एशिया महाद्वीप में जनसंख्या का अधिकतम घनत्व जो है दर्ज किया गया है। और आगे इसमें है कि विश्व में जनसंख्या वितरण को जो आरोही क्रम में दर्शाया जाता है तो सबसे पहले आपका एशिया आता है, यानी कि जनसंख्या का सबसे ज्यादा वितरण जो है आपका एशिया महाद्वीप में है, इसको याद करिएगा। फिर उसके बाद जो दूसरे नंबर पे आता है आपका अफ्रीका आता है, अफ्रीका में इसके बाद वितरण है। फिर उसके बाद अगला जो इसमें आएगा वो है उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका जो है आपका आएगा, इसको आप याद रखिएगा। फिर उसके बाद आएगा यूरोप आपका। तो ये आरोही क्रम में मैं बता रहा हूं जनसंख्या के वितरण को, तो यूरोप इसके बाद है। फिर इसके बाद जो अगला हमारा है दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, इसको आप याद रखेंगे इस क्रम को आप। फिर इसके बाद लास्ट में जो आपका आता है ओसी, आ, ओशिनिया, इसको याद रखिएगा। तो ये आरोही क्रम में है आपका जनसंख्या वितरण, इसको आप अच्छे से याद रखें। तो विश्व में जनसंख्या वितरण में जो आरोही क्रम आपका है तो पहले एशिया आता है, फिर अफ्रीका, फिर उत्तरी अमेरिका, फिर यूरोप, फिर दक्षिणी अमेरिका, फिर उसके बाद ओशिनिया। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैंने उसको बता दिया आपको। अगर कोई डाउट या क्वेरी या कोई भी क्वेश्चन से जुड़े आपको प्रॉब्लम है, आप कमेंट बॉक्स में जो कमेंट बॉक्स होता है आपका, उसमें इस प्रकार से कमेंट बॉक्स होता है, आप उसमें निसंकोच होकर कोई भी पूछ सकते हैं जो भी आपके डाउट हो। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 33, इसको भी देखते हैं। इसमें पूछा जा रहा है कि जापान का जनसंख्या पिरामिड मुख्यतः किस देश के पिरामिड के समान होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी, जापान का जो जनसंख्या पिरामिड है वो मुख्यतः डेनमार्क के पिरामिड के समान है। तो इससे जुड़े जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको भी मैं बताता चल रहा हूँ आपका, आपको, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जापान की जनसंख्या का पिरामिड डेनमार्क के पिरामिड के समान है। आगे इसमें है कि जापान में लगभग 3900 द्वीप हैं जिसमें चार बड़े आकार के हैं। अब मैं चारों का नाम बता देता हूं जिसको आप अच्छे से याद रख लेना। पहला जो है इसमें होन्सु, फिर दूसरा जो है होक्काइडो, फिर तीसरा है क्यूशू, फिर चौथा है इसमें शिकोकू। तो जापान में जो है लगभग 3900 द्वीप पाए जाते हैं। इसमें मुख्य रूप से चार सबसे बड़े द्वीप हैं। पहला होन्सु, दूसरा होक्काइडो, तीसरा क्यूशू, चौथा शिकोकू। आगे इसमें और है कि इन चारों द्वीप का क्षेत्रफल देश के समस्त क्षेत्रफल का अंठानवे प्रतिशत है। यानी कि जापान देश का जो क्षेत्रफल है उसका जो है अंठानवे प्रतिशत जो क्षेत्र है ये चारों द्वीप जो है, जो बड़े द्वीप हैं जापान के, वो कवर करते हैं। तो इसमें आगे है कि होन्सु द्वीप जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। इसी द्वीप पर जापान का सबसे बड़ा मैदान क्वाटो स्थित है और टोक्यो जो देश की राजधानी है इसी द्वीप पर स्थित है। ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो होन्सु है इन चारों द्वीपों में से सबसे बड़ा द्वीप है जिस पे आपकी जो जापान की कैपिटल या राजधानी है वो स्टेब्लिश्ड है। I hope आपको क्वेश्चन को अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन से जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैंने उसको बताया आपको। अगर कोई भी डाउट या क्वेरी इस क्वेश्चन से आपको मन में उठती है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लें। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 34 है, उसको भी देखते हैं। इसमें बोला जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पे विचार करना है। तो पहले कथन को आइए पढ़ लेते हैं, फिर विचार करेंगे इस पे। तो इसमें दिया गया कि विकासशील देशों में प्रजनन दरों में महत्व कम, जो महत्वपूर्ण कमी के बावजूद जनसंख्या में वृद्धि दर्ज की गई है, इसका क्या कारण है पूछा जा रहा है। फिर से मैं पढ़ देता हूं कथन को। विकासशील देशों में प्रजनन दरों में महत्वपूर्ण कमी के बावजूद जनसंख्या में वृद्धि दर्ज की गई है, इसका कारण बताना है। अब नीचे चार कारण दिए गए हैं, उसमें से जो सही है कारण उसी को हमें बताना है। तो इसमें जो आपका राइट हो जाएगा, पहला आपका कारण सही है, फिर उसके बाद सी है, फिर उसके बाद डी है। यानी पहला कारण है कि जीवन प्रत्याशा दर में वृद्धि है, फिर दूसरा कारण है आपका मृत्यु दर में गिरावट है, फिर उसके बाद है रहन सहन की बेहतर स्थिति हुई है। इन तीनों कारणों की वजह से विकासशील देशों में प्रजनन दरों में महत्वपूर्ण कमी के बावजूद भी जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है। इन तीन कारण के वजह से आप इसको याद रखिएगा। ये क्वेश्चन जो है कूट वाले हैं, अगर जिस कूट में जो है ए, फिर उसके बाद सी, फिर उसके बाद डी दिया रहेगा, वो ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन जो है आपका प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है उसमें पूछे गए थे 2017 के, नवंबर 2017 में, तो आप इसको याद रखिएगा। तो आप इसको मत याद रखिए ना, ए सी डी ये कहीं भी हो सकता है, किसी ऑर्डर में दे सकता है, तो आप सीधे इसको याद रखें, ठीक है। जीवन प्रत्याशा दर में वृद्धि, फिर उसके बाद मृत्यु दर में गिरावट, फिर रहन सहन की बेहतर स्थितियां होने के कारण से क्या है कि जनसंख्या वृद्धि दर ज्यादा दर्ज की गई है। विकासशील देशों में प्रजनन दरों में महत्वपूर्ण कमी होने के बावजूद भी जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की गई है। जीवन प्रत्याशा दर की वृद्धि के कारण, मृत्यु दर के गिरावट के कारण, और फिर उसके बाद रहन सहन की बेहतर स्थितियों के कारण। उम्मीद है क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 35, उसको देखते हैं।
इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन व्यापक आधार के जनसंख्या पिरामिड को प्रदर्शित करता है। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर बी, उच्च प्रजनन दर जो है आपके व्यापक आधार के जनसंख्या पिरामिड को प्रदर्शित करता है। इससे जुड़े एक आध इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उसको भी मैं बताता हूं। जो शीर्ष पांच जनसंख्या वृद्धि दर वाले देश हैं, मैं उसके बारे में बता देता हूं आपको। तो पहला इसमें नाइजीरिया आता है, दूसरा जो है मालवी आता है, फिर तीसरे नंबर पे जो है Iraq, Tanzania, Uganda, Afghanistan, Thailand आते हैं। चौथे नंबर पे आपका जो है माली, यमन, जाम्बिया आता है। फिर लास्ट यानी पांचवें नंबर पे जो है तिमोर गणराज्य, खंडा, कतर, इरिट्रिया आता है। तो ये शीर्ष पांच जनसंख्या वृद्धि दर वाले देश हैं। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगर इस क्वेश्चन से जुड़े कोई भी अगर डाउट है, क्वेरी है, तो कमेंट बॉक्स में आप जो है निसंकोच मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, उसको भी देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, इसको देखते हैं। इसमें पूछा जा रहा है कि किसी भी सेवा के लिए जनसंख्या सीमा की सही व्याख्या निम्नलिखित में से कौन सा कथन करता है। तो सही सेवा के लिए जनसंख्या सीमा की सही व्याख्या इन सभी ऑप्शन में से कौन करता है वह हमें बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। सेवा के लिए आवश्यक न्यूनतम जनसंख्या जो है कि जनसंख्या सीमा की सही व्याख्या करता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का जो है option number C right answer हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि किसी भी सेवा के लिए जनसंख्या सीमा की सही व्याख्या के लिए कथन जो उपयुक्त है आपका वो है कि सेवा के लिए आवश्यक न्यूनतम जनसंख्या। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का जो option number C right answer हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, उसको भी देखते हैं। इसमें दिया गया कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें और नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन करें। तो इसको थोड़ा सा मैं स्क्रॉल करके ऊपर कर लेता हूं जिससे सारा ऑप्शन आपको सही से दिखाई दे। ठीक है, अब दिखाई दे रहा होगा। तो पहले वाले कॉलम में आपको पद दिया गया है, दूसरे तरफ परिभाषा दिया गया है। तो हमें इसको मैच करना है, तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। तो इसमें पहला जो है यानी कि पद जो एक तरफ दिया गया है, दूसरे तरफ परिभाषा, जैसा कि मैंने बताया आपको। तो पहला जो है इसमें वो मैच करेगा दूसरे के साथ, यानी कि मानव बस्तियों का स्थल जो है स्थान की भौतिक और सांस्कृतिक विशेषताएं तथा गुण है, तो इसके साथ मैच करेगा। फिर दूसरा जो आपका है वो तीसरे के साथ मैच करेगा, यानी कि मानव बस्तियों की स्थिति स्थान की महत्व के विशेष संदर्भ में तुलनात्मक अवस्थिति है, इसकी परिभाषा है। तो ये दूसरा जो है तीसरे के साथ मैच करेगा। फिर तीसरा जो है आपका वो मैच करेगा आपका पहले के साथ, यानी कि प्रवासन में विशेष कर्षण कारक है रोजगार अवसरों के कारण गति। फिर लास्ट वाला जो है आपका वो लास्ट के साथ यानी चौथा डी के साथ मैच कर जाएगा। प्रवासन क्षेत्र जो है आपका प्रवासन प्रारूप के अंदर और बाहर स्थानीय लोगों पर प्रधानता जमाने वाले क्षेत्र हैं। तो ये इसकी परिभाषाएं थी। एक तरफ जो है पद दिए गए थे, एक तरफ परिभाषा। तो इसके बारे में जैसा कि जिसको जब पता रहेगा तो आप आसानी के साथ इसको मैच कर लेंगे। तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 38 है, उसको भी देखते हैं। इसमें दिया गया कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें और नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर का चयन करें। तो इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके ऊपर कर ले रहा हूँ, जैसा कि ऑप्शन हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो एक तरफ जैसा कि आप देख सकते हो, एक तरफ परिभाषा दिया गया है, एक तरफ जो है पद दिया गया है और दूसरी तरफ परिभाषा दिया गया है। तो हमें इसको मैच करना है, तो इसको आइए मैच कर लेते हैं। तो इसमें जो पहला है आपका केंद्र शहर, वो जो है तीसरे के साथ मैच करेगा। यहाँ पर मुख्य शहर जिनके आसपास उपनगर विकसित हो रहे हैं, उसकी शासकीय परिसीमाओं के अंदर आने वाले उपनगरीय क्षेत्र केंद्र शहर होते हैं। फिर दूसरा जो है, दूसरा मैच करेगा आपका चौथे के साथ। ये नेटवर्क शहर जो है ये चौथे के साथ मैच करेगा। इसमें जो दिया गया है कि दो या ज़्यादा स्वतंत्र परंतु पूरक शहर जिनमें उच्च गति के परिवहन कॉरिडोर हैं, वो नेटवर्क शहर कहलाते हैं। आगे इसमें अगला जो तीसरा मैच करेगा आपका, यानी कि सी, वो दूसरे के साथ मैच करेगा। तो जो नगरीय प्रभाव क्षेत्र हैं वो नगर के बाहर नगरीय विशेषताओं के साथ शहरी क्षेत्र होते हैं। फिर आपका जो चौथा है इसमें, वो मैच करेगा किसके साथ, वो पहले के साथ मैच करेगा। यानी कि आपका जो नगरीकृत क्षेत्र है वो राजनीतिक परिसीमा के किसी संदर्भ के बगैर इमारतों के उच्च घनत्व के साथ भू आकृति का निरंतर निर्माण है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसको मैच कर लेंगे। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये मैचिंग वाले क्वेश्चन है, आपको इसके बारे में यानी परिभाषा के बारे में पता होना चाहिए और इनके बारे में, पद के बारे में, तब जाके आप इसको आसानी के साथ मैच कर लेंगे। तो इसके लिए आप अच्छे से स्टडी करें और मैचिंग वाले जो क्वेश्चन है आप आसानी के साथ मैच कर लेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इसमें हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, उसको भी देखते हैं। इसमें दिया गया कि निम्नलिखित आरेख में नगरीय संरचना के बहुकेंद्रक सिद्धांत में निम्नलिखित स्थानों को ज्ञात कीजिए और इसे नीचे दी गई सूची के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेता हूँ ऊपर, जिससे आपको दिखाई दे सब कुछ ऑप्शन परफेक्ट। ठीक है, हो गया है, इसको देखते हैं। तो जैसा कि ये फिगर आप देख रहे होंगे, ये जो है आपका नगरीय संरचना के बहुकेंद्रीय सिद्धांत के बारे में दिया गया है और इसमें ये जो आपको दिए गए हैं ये क्षेत्र, इसके बारे में बताना है कि ये कौन-कौन से क्षेत्र हैं। तो आइए इसको मैं बताता चल रहा हूँ जिससे आपको पता चल जाए। ये कूट वाले क्वेश्चन है, आपको इस जो है इसको फाइंड आउट करना है पहले कि ये कौन-कौन से क्षेत्र हैं, उसके बाद नीचे जो कूट दिए रहते हैं उसके हिसाब से आपको अपना ऑप्शन चूज करना रहता है। तो इसमें जो पहला आपका है, यानी कि ये जो है आपका वो ए के साथ जाएगा, यानी कि पहला है जो ए है, ये जो क्षेत्र है थोक तथा हल्के ये थोड़ा सा टाइप में मिस्टेक है, इसको आप देखिएगा, थोक तथा हल्का विनिर्माण, ये जो क्षेत्र है आपका आई वाला, ये हल्का तथा सॉरी थोक तथा हल्का विनिर्माण क्षेत्र है। फिर इसी प्रकार से जो आपका अगला है इसमें, यानी कि दूसरा जो है आपका ये, ये आपका हो जाएगा तीसरा, यानी कि सी वाला है, ये जो क्षेत्र है आपका है दूसरा, ये जो क्षेत्र है मध्यवर्गीय आवास का है, ये दूसरा जो क्षेत्र है आपका मध्यवर्गीय आवास का क्षेत्र है। फिर इसके बाद जो तीसरा है आपका वो जो है आपका बी है, ये जो है उच्च वर्गीय आवास का क्षेत्र है, ये वाला जो तीसरा है। फिर चौथा जो आपका है ये वाला, वो आपका है डी, औद्योगिक उपनगर। ये जो चौथा वाला है ये क्षेत्र किसका है, औद्योगिक उपनगर। इस प्रकार से आपको इसको देखना है और जो किसी भी ऑप्शन में इस ऑर्डर में आपका दिया होगा, यानी कि पहला जो है ए, ठीक है, फिर सी, फिर उसके बाद आपका आएगा बी, फिर उसके बाद डी आएगा। तो इस ऑर्डर में जब ऑप्शन दिया रहेगा, ये क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर का उस ऑर्डर को मैं बता रहा हूँ, अगर ये क्वेश्चन फिर दोबारा पूछा जाता है एग्जाम में तो ऑर्डर थोड़े इधर उधर हो सकते हैं, बट आपको इसके बारे में पता रहना चाहिए कि ये जो क्षेत्र है किन किन, अ, किसके क्षेत्र है। तो मैंने जैसा बताया आप उसको अच्छे से गौर करिएगा, अच्छे से समझिएगा। अगर कोई डाउट भी रह जाता है इस क्वेश्चन से जुड़े तो वो मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये पहला जो है आपका वो है आपका थोक तथा हल्का विनिर्माण क्षेत्र, यानी फिर से मैं बताता चल रहा हूँ आपको कि अच्छे से ये समझ में आ जाए। पहला जो है आपका ये है आपका थोक तथा हल्का विनिर्माण क्षेत्र, इसको आप याद रखिएगा। ये टाइप में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, ये यहाँ पे हल्का विनिर्माण क्षेत्र होगा ये वाला। फिर दूसरा जो आपका है वो क्या है, तीसरा, यानी कि ये वाला मध्यवर्गीय आवास का ये क्षेत्र है आपका दूसरा। फिर तीसरा जो आपका है इसमें वो है बी, तीसरा बी है आपका, ये जो क्षेत्र है आपका उच्च वर्गीय आवास का क्षेत्र है। फिर चौथा जो है आपका औद्योगिक उपनगर। तो इस ऑर्डर में जैसे जैसे आपने मैच किया उसी ऑर्डर में आपको कूट दिया रहेगा, उस प्रकार से आप अपने आंसर को चूज कर सकते हैं। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो इनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, मैं उसको भी बता दूं, मैं मुझसे छूट रहा था बट मैं उसको बताता चल रहा हूं आपको। जैसा कि मैंने आपको बताया कि नगरीय संरचना के बहुकेंद्रीय सिद्धांत में जो सुमिलित सूची थी आपको, वो पहले आपका थोक तथा हल्का विनिर्माण है, फिर मध्यवर्गीय आवास है, फिर उच्च वर्गीय आवास है, फिर उसके बाद औद्योगिक उपनगर है। तो इसमें एक और पॉइंट है कि बहुकेंद्रीय संकल्पना के जनक सी डी हैरिस और ई एल उलमैन थे, जिन्होंने 1945 के अपने सम्मिलित लेख द नेचर ऑफ सिटीज में इस सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। उम्मीद है ये पॉइंट्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, हो सकता है अगले एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। तो ये क्वेश्चन, अ, मैंने जैसे भी बताया आपको अच्छे से, अगर इसमें कोई भी डाउट हो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा, आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, इसको देखते हैं, यानी चालीस। इसमें पूछा जा रहा है कि ग्रामीण भारत पर धक्का डालने वाले कारकों में निम्नलिखित में से किस कारक की भूमिका नहीं है। तो हमें बताना है कि किस कारक की भूमिका नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो है ऑप्शन नंबर डी। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रामीण क्षेत्रों में सुविधाओं में धीमी परंतु सतत वृद्धि तथा प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी। ग्रामीण भारत पर धक्का डालने वाले कारकों में निम्नलिखित में से किस कारक की भूमिका नहीं है? तो ये जो ऑप्शन डी है इसकी भूमिका नहीं है। ग्रामीण क्षेत्रों में सुविधाओं में धीमी परंतु सतत वृद्धि तथा प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी, तो ये वाला कारक जो है ये शामिल नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का जो है option number D right answer हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्रामीण भारत पर धक्का डालने वाले कारकों में जो है कि ऑप्शन डी शामिल नहीं है और इसमें जो है आपका ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट हो, जितने भी क्वेश्चन मैंने बताया आपको इस पूरे वीडियो में, अगर किसी भी क्वेश्चन से अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं निसंकोच। उम्मीद है कि पूरा सेशन आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। लाइक करने से क्या होता है कि मुझे मोटिवेशन मिलता है इसी प्रकार के और भी वीडियो बनाने के लिए। वीडियो को शेयर करें मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके और आने वाले एग्जाम में वो भी अपना नेट का एग्जाम क्लियर कर सकें। तो फ्रेंड्स एक बात और कि अगर आप नए व्यूअर हैं, चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार का, आप उसको प्रेस कर लें, क्योंकि जब कभी भी इस चैनल पे आपको वीडियो अपलोड होगा तो उसका नोटिफिकेशन बहुत ही आसानी के साथ आपको प्राप्त हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।